अचार बनाएँगे, इसे तत्काली अचार भी आप बोल सकते हैं। झटपट बनाइए और झटपट खाइए। इसके लिए मैंने दो गाजर, दो मूली, रेड चिली और ग्रीन चिली अपने अनुसार ले लीजिए। और गोभी मैंने आधा गोभी से भी थोड़ा कम ही लिया है और हाफ़ कप मैंने मटर के दाने और अदरक लिया है मैंने सौ ग्राम। ये इसका अचार बनाइए और बहुत जल्दी बन भी जाता है और ज़्यादा देर नहीं टिकता, ये एक महीना, डेढ़ महीना में फिर इसका स्वाद उतर जाता है। तो आप इसको रोटी, पराठा जिसके साथ भी खाइएगा और हेल्थ के लिए भी अच्छा है, सारा हरा सब्ज़ी से ये बना हुआ रहता है और बहुत ही टेस्टी लगता है, खाना का स्वाद ही बढ़ा देता है ये। मैंने इसमें मसाला लिया है, कलौंजी है, अजवाइन है और दो तरह का मस्टर्ड है और धनिया, सौंफ, जीरा और थोड़ा सा मेथी। सब मैंने एक एक टीस्पून लिया है। कलौंजी मैंने आधा टीस्पून लिया है, अजवाइन भी मैंने आधा टीस्पून लिया है और मेथी भी मैंने आधा टीस्पून ही लिया है। अब गाजर, मूली, गोभी, मटर डाल करके इसमें एक स्पून जो है, टीस्पून इसमें नमक डाल करके इसको हम लोग मतलब चार पाँच घंटा के लिए छोड़ देंगे, ताकि ग्रीन सब्ज़ी में जो अपना पानी होता है ना, वो थोड़ा सा निकल जाए। तो इससे अचार जल्दी ख़राब नहीं होता है। अब इसको हम लोग ढक के रख देंगे पाँच छः घंटा के लिए। खाने में बहुत टेस्टी लगता है ये अचार। देखिए, इसको ढक करके पाँच छः घंटा के लिए छोड़ देंगे। और मैंने जिंजर मिर्च को मैंने रख लिया है, इसे जब हम लोग अचार बनाएँगे तब मिलाएँगे। और कलौंजी और ये अजवाइन को नहीं भूजें, भूनेंगे और सबको कढ़ाई मैंने गरम कर लिया है। और जितना सारा मसाला आपको मैंने दिखाया था ना, वो सारे भून लेंगे। बस थोड़ा सा इसमें चटक आ जाएगा, फिर इसको बंद कर देंगे। ज़्यादा नहीं भूनेंगे तो मसाला का टेस्ट ना अच्छा नहीं आएगा, जला जैसा लगा। देखिए इसमें चटक आ गया। अब मैंने कढ़ाई को बंद कर दिया। अब ठंडा होने के बाद इसको चला लेंगे। बस दरदरा ही इसको पीसेंगे, ज़्यादा इसको बारीक नहीं पीसेंगे। देखिए अब पाँच छः घंटा हो भी गया है।
अब सारा को निकाल लेंगे, पानी को अलग रख देंगे और इसको ना मतलब कि एक दो घंटा के लिए इस तरह से छोड़ देंगे ताकि सारा पानी इसका सूख जाए। आप नहीं तो दस मिनट धूप में भी इसको डाल सकती हैं। अगर आप नीचे रखेंगी तो कम से कम आपको एक घंटा, दो घंटा इसको इस तरह से कपड़ा पे फैला दीजिए, चाहे चादर पे भी आप इसे सुखा सकती हैं, जिस तरह से भी। देखिए मैंने फैला दिया है और फिर एक घंटा के बाद इसको हम लोग, दो घंटा के बाद हम लोग इसको, देखिए कितना सारा इसका पानी निकला ना। देखिए एक घंटा हो चुका है। अब इसमें हम लोग मसाला ऐड करेंगे। इसके लिए मैंने एक कप सरसों तेल को पहले गरम कर लेंगे, एकदम अच्छा से गरम करेंगे। हल्का हल्का धुआँ जब इसमें आने लगेगा तब इसको बंद कर देंगे। देखिए मेरा तेल अच्छा से कड़क गया है। अब इस एक बॉल में डाल करके अब हल्दी पाउडर एक टीस्पून डालेंगे। एक टीस्पून मैंने हींग डाला है और जो मैंने मसाला पीस के रखा था ना, वो बड़े टेबल स्पून से दो टेबल स्पून मसाला मैंने दिया है और एक टीस्पून मैंने नमक दिया, क्योंकि नमक मैंने उस समय भी ऐड किया था। अब कलौंजी और अजवाइन को डाल करके अच्छे से मिला लेंगे मसाला को। अब इसमें सारा हरा मिर्च और रेड मिर्च रखे थे, अदरक, और इसको अच्छे से मिला लेंगे। फिर सारा सब्ज़ी को भी इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद इसको जैसे देखिए सारा मिल गया है, अब एक घंटा के लिए इसको धूप में डाल देंगे। धूप में डालने से क्या होता है, अचार आपका जल्दी से ख़राब नहीं होगा। इसमें मैंने जामुन का सिरका डाला है, इससे अचार जल्दी ख़राब नहीं होता है, थोड़ा सा खट्टापन भी आपके अचार में आ जाएगा। देखिए एक घंटा हो चुका है इसे धूप में डाले हुए, कितना अच्छा इसका कलर भी थोड़ा चेंज हो गया है। अब इस तरह करके आप इसको, ये ज़्यादा दिन अचार नहीं चलता है, आप एक महीना डेढ़ महीना खाएँगी ना, उसके बाद थोड़ा टेस्ट इसका उतरने लगता है। अभी जितना अच्छा आपको टेस्ट लगेगा इसका, उतना अच्छा फिर नहीं लगेगा। ये दो दिन में आपका अचार एकदम रेडी हो जाएगा आपका, एकदम। इसको पराठा चावल जिसके साथ भी खाइएगा बहुत अच्छा लगता है इसका टेस्ट एकदम हटके। आप भी इस तरह से अचार बनाइए और कैसा बना हमें ज़रूर बताइए। लाइक और सब्सक्राइब भी कीजिए और कमेंट भी।